What's up everyone, अस्सलाम वालेकुम। Hope you are doing good and welcome back. Well, आज मैं जैसे ही कोर्ट से वापस आया हूँ, मैंने अपना ट्विटर हैंडल ऑन किया है तो मैं देखकर हैरान रह गया हूँ कि उसके ऊपर टॉप Trending क्या न्यूज़ चल रही थी। जैसे ही मैंने उसको मज़ीद एक्सप्लोर किया है तो मेरी हैरानगी में मज़ीद इजाफा हुआ, क्योंकि आज पाकिस्तान की तारीख का वो अहम दिन है, वो बड़ा दिन है जिसे हमेशा याद रखा जाएगा। और आज टॉप Trending पे हमारे एक मुअज़्ज़ज़ अदलिया के जज साहब हैं ट्विटर के ऊपर, और वो अपने किसी इंसाफ देने के फैसले की वजह से नहीं है, बल्कि एक कंट्रोवर्सी जो कि उन्होंने बिला वजह क्रिएट की है उसकी वजह से है। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूं कि इसमें मैं अपनी ज़ाती कोई ओपिनियन शामिल नहीं करूंगा। ओपिनियन आपके ऊपर मैं छोड़ता हूं, जो कि आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। फिलहाल मैं आपको सिर्फ कुछ कवानीन बताता हूं, कुछ कानून बताता हूं जजेस के कंडक्ट के हवाले से, और उसके बाद जो इस वक्त चल रहा है पाकिस्तान में और क्यों चल रहा है उसके ऊपर थोड़ी सी फैक्ट्स की हद तक हम रोशनी डालेंगे, फैक्ट्स को देखेंगे, हालात वाक़यात को देखेंगे और हालात इस वक्त क्या हैं उसके लिए मैं आपको अभी अपने लैपटॉप पर लेकर चलता हूं। आप खुद देखें और फिर मुझे कमेंट में बताएं कि क्या ये सही हो रहा है और इसके पीछे क्या मुहर्रकात हैं और ये सब कुछ क्यों किया जा रहा है। Let's start from the news of Pakistan Observer. एक डिजिटल न्यूज़पेपर है जो कि ऑल ओवर the world देखा जाता है, उसकी खबर है ये जो आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं। खबर के मुताबिक काजी फायज ईसा साहब ने सोशल मीडिया पर एक नई बहस का आगाज कर दिया। ये काजी फायज ईसा साहब को आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये उसी न्यूज़पेपर में आया है और इनके साथ इसहाक डार साहब बैठे हुए हैं। वहाँ पे तकारीर हुई, अदलिया के खिलाफ तकारीर हुई। इसके अलावा आसिफ जरदारी साहब के साथ काजी फायज ईसा साहब जब बैठे हुए थे तो आसिफ जरदारी साहब ने अपनी मनी लॉन्ड्रिंग और बाकी सारी सफाइयाँ पेश की, बाकी लोगों ने भी की, उसमें अदलिया के खिलाफ भी की। अच्छा, इसमें मुझे जो वाइब्स आ रही हैं ना कि पी एम एल एन का और ख़ास तौर पे नवाज शरीफ का ये तरीका वारदात है। एक तरफ देखें ना, आज ही के दिन वो सुप्रीम कोर्ट के एक ऑर्डर के खिलाफ पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं और आज ही दूसरी तरफ काजी फायज ईसा साहब का क्यूरेटिव रेफरेंस जो है उसकी समाअत हो रही थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, जो कि chief justice Umar Ata Bandial साहब अपने चैम्बर में उसकी समाअत कर रहे थे और दूसरी तरफ काजी फायज ईसा साहब पार्लियामेंट में बैठे हुए थे। ये बिल्कुल उसी तरह से है जैसे सुप्रीम कोर्ट का इलेक्शन करवाने का नब्बे दिन के अंदर फैसला आया, लेकिन पार्लियामेंट की करारदादों के सहारे आइन को अंडरमाइन करने की कोशिश की जा रही है। एक ये बड़ी कंट्रोवर्सी हमारे पाकिस्तान में जानबूझकर क्रिएट की जाती है कि सुप्रीम कौन है, पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है, पार्लियामेंट है या अदलिया है। तो it is very clear कि कॉन्स्टिट्यूशन सुपीरियर है, बाकी तमाम इदारे उसी के तहत हैं। अब उसमें आर्गूमेंट किया जाता है कि कॉन्स्टिट्यूशन को तो पार्लियामेंट ने बनाया है, लेकिन ये पार्लियामेंट कानून साज पार्लियामेंट है, ये आइन साज पार्लियामेंट नहीं है। आइन साज पार्लियामेंट उन्नीस सौ तिहत्तर तक रही और जब उसने कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया उसके बाद वो खत्म हो गई। उसके बाद ये पार्लियामेंट जो है ये आइन से सुपीरियर नहीं है, ये आइन के तहत काम कर रही है। इसी तरह से अदलिया भी आइन और कानून की सिर्फ तशरीह कर सकती है, इंटरप्रिटेशन कर सकती है, उसे रीराइट नहीं कर सकती और उससे सुपीरियर नहीं कह सकती अपने आप को। ये बात आपको बहुत ज़्यादा क्लियर होनी चाहिए। और दूसरी तरफ तीन बेंच के फैसलों के साथ, सिंगल बेंच के फैसलों के साथ छह रुकनी बेंच के फैसलों को मुस्तरद किया जा रहा है। एक तरफ आज फंड्स जारी करने की बजाय पार्लियामेंट का इजलास बुलाया गया और दूसरी तरफ आज क्यूरेटिव रेफरेंस की समाअत के दौरान पार्लियामेंट में आकर तकारीर फरमाई गई। काजी फाइज ईसा साहब ने पार्लियामेंट में अपनी तकरीर के दौरान कहा कि मुझे तो कहा गया था कि यहाँ कोई सियासी बात नहीं होगी, लेकिन यहाँ तो तमाम सियासी बातें हुई हैं और मैं ज़रूरी नहीं कि अगर मैंने आपकी बातें सुन ली हैं तो मैं उनके साथ एग्री भी कर रहा हूँ। उसके बाद उन्होंने अपनी कोई आइन की बातें की, लेकिन सोशल मीडिया पे इस बारे में बहुत ज़्यादा क़यास आराइयाँ उस वक्त से चल रही हैं। ये सिरल अलमीडा का ट्विटर हैंडल देख रहे हैं, एक सहाफ़ी हैं ये, और वो भी यही सवाल पूछ रहे हैं कि Faez Isa sitting through these speeches is shocking. वो कह रहे हैं कि मुझे बड़ा हैरानगी हो रही है और बड़ा दुख हो रहा है कि इस किस्म की तकारीर के दौरान काजी फाइज ईसा साहब वहां पर मौजूद हैं। उबैद खान साहब हैं, ये कह रहे हैं कि इस किस्म की pointless ceremony of golden jubilee celebration of constitution and by sitting with group like Shahbaz and Zardari, upcoming C J P Qazi Faez Isa has given a crystal clear message to everyone including current C J P, I am with them, do whatever you can do. वो कहता है इनके साथ इस वक्त में बैठना और इनकी तकारीर सुनने का क्लियर कट ये मतलब है कि वो chief justice उमर अता बंदियाल को मैसेज दे रहे हैं कि तुमने जो मेरा बिगाड़ना है बिगाड़ लो, मैं इनके साथ हूं और मैं ओपनली इनके साथ हूं। जहां तक जजेस के कंडक्ट रूल का ताल्लुक है, उनके मुताबिक जब आप एक जज की सीट पर पहुंच जाते हैं तो उसके बाद आप हर शख्स की नज़र आपके ऊपर होती है और आपको इतनी पब्लिसिटी मिल रही होती है जितनी कि आपको एक जज की सीट पर बैठने के लिए ज़रूरी है। इसीलिए आप पब्लिक गैदरिंग और कोई भी ऐसा इवेंट अवॉइड करें। एम अजहर सदीक, ये भी एक बहुत बड़े सहाफ़ी हैं, ये कहते हैं जी जस्टिस काजी फाइज ईसा किस हैसियत में पार्लियामेंट की असेंबली हॉल में मौजूद हैं। जस्टिस काजी फाइज ईसा आज इस दिन इस पार्लियामेंट में मौजूद है जिसने सुप्रीम कोर्ट का एक हुक्म मानने से इनकार कर दिया है। ये एक सियासी खेल है, खुद खुलकर सामने आ चुका है। अमीर अब्बास साहब भी सहाफ़ी हैं, वो कहते हैं सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज और आने वाले chief justice qazi faez isa, अभी मैंने इसको आपको ट्विटर का जो ट्रेंड चल रहे हैं टॉप के वो चेक करवाने हैं, इसलिए आप इसको जरा गौर से ध्यान से देखिएगा। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज और आने वाले chief justice qazi faez isa को पार्लियामेंट में अपने साथ बिठाकर आसिफ जरदारी अपने मनी लॉन्ड्रिंग और जाली बैंक अकाउंट केस पर दलाइल दे रहे हैं। अदलिया जजों और अदालतों में ज़ेर समाअत मुकदमा पर तनकीद हो रही है। क्या किसी जज को ऐसे सियासी फोरम पर बैठना चाहिए? ये उनका सवाल है अमीर अब्बास साहब का। सदीक जान साहब फरमा रहे हैं, chief justice Pakistan justice Umar Ata Bandial साहब को बहन की गालियां देने वाले मुर्तज़ा जावेद अब्बासी ने ऐवान में justice qazi faez isa के लिए सबसे ज़्यादा तालियां बजाई। अच्छा, ट्विटर पे चलते हैं। ट्विटर पे मैं आपको दिखाता हूँ कि ट्रेंड क्या चल रहा है और वहाँ लोग किस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं। हमारा ट्विटर अकाउंट आ गया है, इसको भी आप फॉलो कर सकते हैं। ये इस वक्त ट्विटर के ऊपर जो टॉप ट्रेंड चल रहा है वो आप खुद पढ़ सकते हैं, मैं तो उसका नाम लेना मुनासिब नहीं समझता। और उसके बाद नीचे एक और ट्रेंड चल रहा है, वो भी आप देख सकते हैं। इसको अगर ओपन करें तो इसके अंदर एक सहाफ़ी हैं कोई, उन्होंने काजी फायज़ ईसा साहब जब वहाँ से फारिग हुए हैं पार्लियामेंट से, वो अपनी गाड़ी की तरफ जा रहे थे, तो वो सहाफ़ी ने उनसे सवाल पूछा कि आइन कहता है, आप आइन के लिए यहाँ तक आए हैं और आइन कहता है कि नब्बे दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए, आप इस बारे में क्या कहते हैं और आपका क्या राय है इस बारे में। उसने अपना सवाल ये तीन चार दफ़ा रिपीट किया, लेकिन काजी साहब ने उसका कोई जवाब देना मुनासिब नहीं समझा और वो खामोशी से चलते रहे। ये वो वीडियो जिसका मैं अभी आपसे जिक्र कर रहा था वो अभी ट्विटर पे मौजूद है। काकड़ साहब है, ये कोई अरसलान बलोच साहब हैं, कहते हैं जहां बाकी कुछ सहाफ़ी स्क्रिप्ट की चापलूसी करते हैं, वहीं काकड़ साहब ने सवाल पूछा लेकिन फायज़ ईसा के पास कोई जवाब ना था। ये जी आप देख सकते हैं कि इस वक्त हमारे मुल्क में क्या चल रहा है और कौन कौन किस किस अंदाज में एक्सपोज हो रहा है और अभी किस किस ने फर्दर एक्सपोज होना है, ये भी हम कुछ दिनों में देख लेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिएगा और अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।